तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए पॉडकास्ट में। और हमने अभी संदीप भाई के साथ फिटनेस ट्रेनिंग का हमने पॉडकास्ट किया था, लेकिन आज हमें ये बताने वाले हैं अपना एक हॉरर किस्सा जो कि बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा है। इन्होंने हमें बताया तो हमारे भी रोंगटे से खड़े हो गए।
कुछ दिन पहले बताया था, फिर हमने कहा भाई horror podcast हमारी जनता को बहुत पसंद है और अगर आप वहां पे बता दो ये बात तो मजा आ जाए।
हाँ, तो हमारी जनता खुश हो जाएगी थोड़ा कि हाँ भाई एक और हॉरर कंटेंट आ गया। तो भाई क्या कहानी है, शुरू हो जाओ अब, जरा वेट नहीं हो रहा अब।
अब अब ऐसा है, अब साइंस से अब हम हॉरर की तरफ।
हाँ। <laughs>
तो नॉर्मली मैं मतलब इन चीज़ों में पहले बिलीव नहीं करता हूँ, ना करता था पहले। ये मेरे एक एक्सपीरियंस है, जब भी हॉरर से रिलेटेड बात होती है तो मुझे वो अपना एक्सपीरियंस याद आता है बार बार। तो बेसिकली मैं स्कूल टाइम में समर वेकेशन में अपने घर गया था। मतलब मैं उत्तराखंड से बिलोंग करता हूँ। उत्तराखंड में अल्मोड़ा करके एक जगह है, वहाँ से तकरीबन चालीस किलोमीटर ऊपर मेरा एक गाँव है, जहाँ पे मैं बचपन में समर वेकेशन में जैसे सब जाते हम जाते थे। और उस टाइम पे, स्कूल टाइम पे, वहाँ पे इतनी डेवलपमेंट थी नहीं, ना लाइट्स थी ना कुछ थी, टेक्नोलॉजी इतनी कुछ है थी नहीं वहाँ पे। तो लोगों का जो भी टाइम पास होता था वो यही होता था कि मतलब दिन में खेल कूद लिए और शाम को जो है अंदर हो लिए जंगली जानवरों से बचने के लिए। और ये सब इतना डेंस अंधेरा होता था माउंटेन्स में बेसिकली। तो वहाँ पे एक ट्रेंड था उस समय पे कि जो भी यंगस्टर्स होते थे एम्प्लॉयमेंट के लिए वो आर्मी में ज़रूर ट्राई करते थे अपनी एजुकेशन पूरी करने के बाद। मैक्सिमम एजुकेशन होती थी ट्वेल्थ। तो मेरे गांव के जितने भी कज़न्स थे, लड़के दोस्त वोस्त थे, जो सीनियर थे, वो प्रैक्टिस करते थे। सपोज़ करो उनकी किसी मंथ में अगर भर्ती है तो उसके तीन महीने पहले से वो शुरू हो जाते थे अपनी रनिंग के लिए। और रनिंग करने जाते थे वो अर्ली मॉर्निंग तीन से चार बजे के आसपास, क्योंकि उस समय जो उनको लगता था कि रोड पे रन करना सबसे ईजी है और वो सबसे चैलेंजिंग भी होता था क्योंकि अपसाइड रन करते थे। तो मेरे को एक दिन अपने कज़न से मेरे को खुशी हुई कि भाई मैं भी आज दौड़ने चलूँगा तुम लोगों के साथ। तो उसने रात को मेरे से बोला कि ठीक है, अभी हम रात को ढाई तीन बजे उठेंगे तो हम फिर चलते हैं रनिंग करने। और उसका पूरा एक सेट ऑफ ग्रुप था जो रोज़ एवरी डे जो है रात को ढाई तीन बजे रनिंग करने जाता था। तो मेरे को बड़ी फैसिनेशन थी, हालांकि ये रात को अंधेरे में दौड़ लगाते हैं, मतलब
करते क्या है, दौड़ ही लगाते कुछ और।
नहीं नहीं मतलब मैं भी मतलब फैसिनेशन थी कि मैं भी दौड़ूंगा आज, मैं भी अपनी फिटनेस जो है इस तरीके से स्कूल टाइम में था। तो मैं उसके साथ लग गया। सुबह उठे, अब जहाँ रनिंग करनी थी और वो जगह हमारे घर से तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट ट्रैक करके थी, मतलब रोड में रनिंग करनी थी और रोड से हमारा घर बीस पच्चीस मिनट मिनट जो है ट्रैक करके जाना पड़ता था। अब अंधेरे में हम लोग चल रहे हैं और माउंटेन्स में नॉर्मली रास्ता होता है पगडंडी वाला।
ऐसे, ठीक है, जिगजैग, कभी अप साइड जा रहे हो कभी डाउन साइड जा रहे हो, इस तरीके से। तो वहाँ पे आप ऐसे नहीं जा सकते जैसे हम सिटीज़ में जा रहे हैं ना, ग्रुप बना के कंधे पे हाथ डाल के, एक बंदा आगे चल रहा है, दूसरा उसके पीछे चल रहा है, तीसरा उसके पीछे चल रहा है, लाइन बना के चलते थे। तो इतना अंधेरा था, पहले तो मेरी वैसी फटी पड़ी थी कि अंधेरा देख के, तो मैं उसके सिर्फ पैरों को देख के चल रहा था अंधेरे में कि जहाँ जहाँ वो पैर जा रहे हैं मैं भी वहाँ वहाँ जाऊँगा, ऐसे ऐसे करके। अब बीस मिनट तक उसके पीछे पीछे चलना है। तो हमारे विलेज में एक स्ट्रेच ऐसा आता है जो <coughs> छोटा सा सूखा हुआ झरना है वहाँ पे, जो बेसिकली बारिश के टाइम पे पानी आता है उसमें, अदर टाइम अदरवाइज वो सूखा रहता है। तो वो बिल्कुल अंधेरा होता है वहाँ, मतलब अंधेरा मतलब कहने का मतलब कि वहाँ इतने ज़्यादा डेंस ट्रीज़ हैं कि वो आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी गुफा के अंदर से होते हुए जा रहे हो। तो वो जब वो स्ट्रेच आता है तो इतना साइलेंस होता है क्योंकि वो सिर्फ वहाँ पे सूखा हुआ झरना है और कुछ नहीं है। तो मैं उसको जब वो स्ट्रेच पे पहुँचे हम, तो मेरे को कुछ एक एक्सपीरियंस हुआ उस समय जो मैंने उस समय के लिए इग्नोर करा सबसे पहले, बट नोटिस मैंने किया उस चीज़ को। जब उस जगह पे पहुँचे तो वहाँ पे एक मुझे कुछ किसी चीज़ की ड्रॉप होने की आवाज़ आई, जैसे कोई पत्थर फेंकता है या किसी तरीके से टक करके आवाज़ आई। तो पहले तो मेरा ध्यान गया उस चीज़ पे, बट मुझे मैंने इग्नोर कर दिया ये सोच के कि नॉर्मल साउंड है, किसी पत्ते की होगी, पेड़ की होगी, कोई होगा कुछ चूहा हुआ टाइप कोई चीज़, छोटा मोटा जंगली जानवर। हम आगे बढ़े। अब जैसे जैसे हम जा रहे हैं, मेरा क्योंकि फोकस उसके पैरों में था, तो मेरा फोकस इतना ज़्यादा फोकस था, मैं वो आवाज़ भी मेरे को क्लियरली सुनाई देने लगी बार बार।
टक टक वाली।
हाँ, तो जब जब मैं उसकी स्पीड में देख रहा था, मैं उसके चल रहा था, तो मेरा एक ध्यान उसके पैर पे था, तो दूसरा ध्यान मेरी उस साउंड के ऊपर था। वो हमारी वॉक की स्पीड के हिसाब से वो साउंड चल रही थी, टक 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 टक। मैंने एक जगह पे अपने कज़न का हाथ पकड़ के रोका, जस्ट टू you know थोड़ा सा नोटिस किया, क्योंकि मैं एकदम से घबरा गया था उस सेकंड के लिए। तो उसने मुझे देख के एकदम से उसने देखा मेरे को और उसने मुझे इग्नोर करा, उसने बोला चलो, और वो उस समय के लिए वो आवाज़ रुक गई। अब वो वापस चले तो वो फिर वापस वो आवाज़ तेज़ हो जाए। तो उस समय तो मैं घबरा गया था बहुत ज़्यादा। मैंने उसको कुछ नहीं बोला कि मुझे ये इस तरीके की साउंड आ रही है, और मुझे उसको ये भी दिखाना था कि भाई मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ। एक होता है ना जब एक टीनेजर बड़ा होता है कि मेरी तो फटती नहीं है किसी से, भाई जो मर्जी हो, अंदर से फटी पड़ी है पूरी पूरी तरीके से। तो मैं लगा पड़ा हूँ उसके पीछे, वो आवाज़ भी लगी पड़ी है मेरे पीछे। और वो मतलब एक ऐसा था कि जैसे आप कोई सपना देख रहे होते हो ना नींद में कि हाँ पसीने पसीने आ रहे हैं और डर रहे हो, वो रियलिटी में मेरे साथ चल रहा था। और मैं मतलब रियलिटी में होते हुए भी मैं ये प्रे कर रहा था कि ये कोई सपना ही हो, मैं सो ही रहा हूँ। हम लोग रोड पे पहुँच गए।
एक रिवर को क्रॉस करने के बाद, हमारे जब विलेज के बाद हम जब सड़क पे जाते हैं तो एक छोटी सी रिवर है, उसको क्रॉस करके जाना होता है। उसको क्रॉस करने के बाद वो आवाज़ बंद हो गई और मैंने भी उसको इग्नोर करना मतलब इग्नोर कर दिया उस चीज़ को। उसने रनिंग वनिंग करी, हम लोग घर आए, सो गए। अगले दिन मैं बीमार पड़ गया, मतलब जब मॉर्निंग में उठा तो मैं फीवर, मेरे को फीवर था। और हमारे गांव में ये बड़ा बिलीव है ये सब चीज़ों का, स्पेशली उत्तराखंड में। जो लोग उत्तराखंड जाते हैं, माउंटेन्स में जाते हैं, उनको पता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा देवभूमि मानी जाती है और ये सब चीज़ों में बहुत बिलीव करते हैं, स्पिरिचुअल चीज़ों में।
डेमी गॉड्स और
तो उन लोगों ने मेरे को सबसे पहले ये पूछा कि आ, ये तबीयत ख़राब हुई है, तो मेरी ग्रैंड मदर थी, उन्होंने मेरे से पूछा तुम सुबह साथ में गए थे, तुम कहीं पे डरे थे? तो मैं मतलब उनको कुछ बोला नहीं, मैंने मैंने कहा डरा था मतलब। तो उन्होंने मेरे से कहा तुम सुबह रनिंग करने गए, तुम जहाँ भी गए सुबह, तुम कहाँ गए थे सुबह? मैंने कहा मैं तो दौड़ लगाने गया था उनके साथ, कज़न के साथ अपने। तो वहाँ पे डॉक्टर से पहले सबसे पहले इन सब चीज़ों को अपने फोर फादर्स को याद करते हैं, जो अपने लोकल गॉड्स होते हैं, देवी देवता होते हैं, उनको याद करते हैं, भभूति लगाते हैं। तो वो भभूति ला के एक कोई लेडी थी, वो शुरू हो गई ऐसे ऐसे करके, उनको उन्होंने रियलाइज़ कर लिया और उन्होंने मुझे बताया नहीं ये सब चीज़ें कि ऐसा कुछ हुआ है।
मतलब उन्हें पता चल गया कि आप
अब मैं क्योंकि छोटा था, मैंने ये सब चीज़ों को बस एक्सपीरियंस कर रहा था और इसीलिए मैं इन चीज़ों को उस दिन के बाद से, अब मेरी ग्रैंड मदर कर रही हैं और एक ओल्ड लेडी आई, उन्होंने किसी को बुलाया और वो जो है बेसिकली हमारे हर गांव के एक अपने मंदिर होते हैं जहाँ पे पूरे गांव वाले साथ में जाके मतलब दिया विया जलाते हैं, जो लोकल गॉड्स होते हैं हमारे, वहाँ पे एक हवन चलता है बेसिकली, वहाँ की राख ला के वो शुरू हो गए ऐसे ऐसे करके कुछ मेस्मराइज और कुछ वो बोलने लगे। अब उसके बाद जैसे ही उन्होंने उसमें कुछ चावल मिक्स करे और वो राख को ऐसे मिक्स करके ऐसे पकड़ के उन्होंने सीधा पट करके मेरे फेस में मारा, हाट करके एकदम से चिल्लाया। और मैं एकदम से, जैसे आपको अचानक आप किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर ना हो, आपको एकदम से कोई एकदम से शौक में ऐसे डराए तो आप डरते हो ना, मैं एकदम से ऐसा हुआ और मेरे को ये रियलाइज़ हुआ कि मेरी ना बॉडी एकदम से लाइट हो गई एकदम। मतलब मेरे को उस समय तक मुझे लग रहा था मेरी बॉडी बहुत स्टिफ और हैवी है, और जैसे ही वो चीज़ हुई तो मुझे ना उसके बाद एकदम से लगा कि जैसे मैं रिलैक्स ही हो गई, मेरी बॉडी स्टिफनेस मेरी रिलीज हो गई है। फिर उसके बाद मैंने अपने कज़न से पूछा कि ये मेरे को क्या कर रहे थे और ये हुआ क्या मेरे साथ, तो उसने मेरे को बताया कि तू कल उस झरने के पास में तूने मेरा हाथ पकड़ा था, तू डरा था वहाँ पे? मुझे लगा शायद इसने मेरी ग्रैंड मदर को बताया। मैंने कहा हाँ डरा तो था।
अब सच बताना पड़ेगा आपको अब कहाँ।
हाँ अब हाँ, तो मैंने उसको बोला कि भाई मैं डरा भी था, लेकिन मैंने दादी को इसलिए नहीं बताया क्योंकि मुझे डर लग रहा था उस समय कि मैं बताऊंगा तो मेरे को डांट पड़ेगी। और तूने बताया दादी को? कह रहा नहीं मैंने कुछ नहीं बताया, बस उनको पता था कि हम लोग सुबह गए हैं ऐसे ऐसे, तो उन्होंने इसलिए पूछा तेरे से। और हमारे यहाँ पर ना ऐसा ऐसा होता है, एक चीज़ होती है, मैं तुझे बता देता हूँ। जिस जगह से हम गुजर रहे थे उस जगह पे बहुत साल पहले कोई न्यू बॉर्न बेबी था, डेथ हो गई थी उसकी at time at the time of birth. तो उसको वहाँ पे, क्योंकि हमारी हिंदुइज्म में न्यू बॉर्न बेबी को मतलब जलाते नहीं है बेसिकली, उसको वो करते हैं, बरी करते हैं, तो वो उसको वहाँ पे दफना दिया था।
और ऐसा बिलीव है कि वो बच्चे की रोने की आवाज़ आती थी पहले उस टाइम पे, जैसे कोई छोटा बच्चा रोता है, कई टाइम तक वो आवाज़ आती रही और एक टाइम तक वो आवाज़ हैवी होती चली गई। कहने का मतलब कि वो बच्चा बड़ा हो रहा है तो उसकी आवाज़ भी हैवी होती थी और बहुत ज़्यादा लोगों को वो फील भी होती थी।
बच्चा बड़ा हो रहा है।
स्पेशली जब वो उस रास्ते से निकलते थे तो मोस्टली लोग उससे उस रास्ते से अवॉइड करते ज़्यादा। तो मैंने कहा हम क्यों गए, तो उसने मुझे बताया कि वो सबसे ज़्यादा शॉर्टकट है उस जगह पे जाने का जहाँ मैंने रनिंग करनी होती है। तो वो जगह पे उसने मुझे बताया कि वहाँ पे वो जो बच्चा है एक टाइम तक वो रोता था, उसके बाद उसकी आवाज़ आनी बंद हो गई। अब ऐसा बिलीव है कि वो वहाँ से आने जाने वाले लोगों को तंग करता है। तो तेरे को कुछ आवाज़ आई थी वहाँ पे? तो मैंने उसको बताया कि मेरे को ना ऐसे टक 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 करके आवाज़ आ रही थी, और वो जब हम भाग रहे थे, मतलब जब हम जा रहे थे तेज़ी से, तो वो तेज़ होती हुई जा रही थी और वो नदी के क्रॉस नहीं हुई। तो बोला वो इसीलिए नहीं हुई क्रॉस क्योंकि हमारी जो विलेज की जो बाउंड्री है वो बेसिकली नदी तक ही है, वो दूसरे गांव जाएगा ही नहीं कभी, वो उसी एरिया में घूमता है और वो उसी एरिया से ही लोग जो आते जाते हैं उनको तंग करता है, परेशान करता है और उनको अपनी प्रेजेंस दिखाता है वहाँ पे।
ओ।
तो वो एक ऐसी चीज़ थी जो मेरे को पहली बार ऐसा एक्सपीरियंस हुआ। और आज भी मैं उस जगह से जाता हूँ, उस जगह पे आज भी कोई घर नहीं बना है उस एरिए पे, उस जगह को कोई यूज़ नहीं करता है, बिल्कुल अबैंडन जैसा पड़ा हुआ है। और उस रास्ते से आप अभी भी जाओगे तो चाहे वो दिन हो चाहे रात हो, वहाँ पे इतनी साइलेंस होती है कि मतलब नॉर्मल आदमी भी वहाँ जाके घबरा जाए बिल्कुल, जो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करता। और वहाँ पे मेरे अलावा जो उसने, मैंने उससे पूछा कि किसी और ने भी एक्सपीरियंस करा है, तो उसने मुझे बताया कि यहाँ पे कई बार लोगों को ऐसा एक्सपीरियंस होता है कि कोई रास्ते से जा रहा है या तो वो उसके ऊपर कोई पत्थर फेंक रहा है। और एक किसी के साथ ऐसा एक्सपीरियंस हुआ था कि जो हम जब बॉन फायर करते हैं, लकड़ी जलती है तो लास्ट में राख रह जाती है और उस शोले से बन जाते हैं उसकी लकड़ी के, तो उसको ऐसा रियलाइज़ हुआ था कि किसी ने उसके ऊपर वो फेंके वहाँ से।
हाँ हाँ। ओ,
तो उस
बच्चा क्या
ऐसे विजुअल्स आए थे या क्या आवाज आई?
उसने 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 फील करा कि कुछ ऊपर से गिर रहा है, तो जब उसने ऊपर देखा तो उसको लगा कि ऊपर से ऐसे अंगारे गिर रहे हैं, और उसने ऐसे अपने आप को बचाने की कोशिश करी, उसने देखा कुछ नहीं था वहाँ पे।
ओ।
और वहाँ पे कई बार ऐसा हुआ है जो जिन लोगों के साथ एक्सपीरियंस हुआ है उसके बाद वो बीमार पड़ जाते थे, और एक टाइम के बाद वो फिर उसको जब हमारे जो गॉड हैं उनकी आप भभूति लगाते थे तो वो ठीक हो जाते थे। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तब मेरा चाइल्डहुड था, बड़ा होके फिर मेरे को कई बार, अभी भी मेरे को कई बार डाउट होता है कि उसने मेरी दादी को बताया होगा और ये सब कहानी बना रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते गए तो मैंने देखा कि वहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा इन सब चीज़ों का बिलीफ है। तो वहाँ पे पूजा वूजा होती है और एक हमारे वहाँ पे जागर बोलते हैं बेसिकली, जहाँ पर आप एक उनका पर्टिकुलर म्यूज़िक चलाते हैं और थाली बजाते हैं और एक वो डमरू जैसा बजाते हैं जो शिव जी के पास होता है। उसके बाद वो गॉड को प्रेस करते हैं और वो गॉड की सोल जो है वो किसी की बॉडी में एंटर करती है और वो लोग नाचते हैं और वो वहाँ के लोग जो है ना, सबसे पहले जो अपनी फैमिली की प्रॉब्लम होती है वो उनसे शेयर करते हैं और वो उनको उसका सोल्यूशन देते हैं कि आपके साथ कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है तो उसका रीज़न क्या है, कि आपके कोई फोर फादर आपसे नाराज़ हैं, या आपको कोई ऊपरी हवाएं हैं, या आपके आपके ऊपर कोई नेगेटिव वाइब्स हैं, कोई टोना टोटका कुछ इस तरीके से, वो उनको हेल्प करते हैं।
लाइव देखा है आपने?
ये मैंने कई बार देखा है लोगों को देखते हुए। इवन एक पहले मेरे को डाउट होता था कि ये सब चीज़ें सब ढकोसले हैं। मैंने एक चीज़ देखी थी, एक ऐसी लड़की जो सिर्फ हिंदी बोलती थी और उसकी बॉडी में जब वो एंटर हुए तो वो जो पहाड़ी लोकल लैंग्वेज होती है उस लड़की ने कभी नहीं बोली थी, वो वो बोल रही थी उसमें। और मैं बड़ा कंफ्यूज था इस ये कैसे बोल रही है, और बहुत ही फ्लुएंटली मतलब फ्लुएंट थी उसकी वो लोकल लैंग्वेज जो होती है वहाँ की पहाड़ी लैंग्वेज, वो उसमें बात कर रही थी। मतलब जब उसकी सोल एंटर हुई और वो लोगों को उस उसमें जब बात कर रही थी तो वो देखने वाला सीन था, मतलब कि जिस हिसाब से वो जैसे बात कर रही थी। उसने बेसिकली वो एक्सपीरियंस ऐसा था कि एक फैमिली बैठी थी, उसने उस लड़की की वो फैमिली पार्ट थी बेसिकली, वो गुजरात से आई थी, वो छोटी लड़की थी ग्यारह बारह साल की, उसकी तबीयत ख़राब रहती थी बहुत ज़्यादा। तो वो उस चीज़ के लिए उन्होंने वो पूजा करी, जागर करा, गॉड आए उसकी बॉडी में, जो लोकल गॉड हमारे गोलू देवता बोलते हैं हमारे वहाँ उनको, तो वो उसकी बॉडी में आए और उन्होंने एक चीज़ ऐसी बोली जो उनको खुद सेल्फ रियलाइज नहीं हुई। उन्होंने बोला कि आपकी फैमिली में ना आधे से ज़्यादा लोग जो हैं उनके बीच में मनमुटाव है और ये एक दूसरे के लिए कुछ ना कुछ गलत करते रहते हैं और इनका मन साफ नहीं है। तो वो कहता है कि ये कैसे पता चलेगा कि किसका मन, क्योंकि सब बोलते हैं कि मेरा मन साफ है।
हाँ
तो उसने बोला कि पानी लेके आओ और सब मुझे ग्लास में पानी ऑफर करेंगे।
ठीक है।
तो दस लोगों में से उसने सिर्फ दो लोगों का पानी पिया और बोला जिस जिसका मैंने पानी पिया सिर्फ उन्हीं का मन साफ है और बाकी सबके दिल में खोट है।
<laughs> सब फंस गए।
उसने क्लियर कर दिया बेसिकली, और जेन्युइनली वही चीज़ थी। और उसने उनको वार्न करा कि तुम ये चीज़ जो कर रहे हो बहुत गलत, ठीक हो जाओ, तुम सुधर जाओ और तुम्हारे फोर फादर्स तुमको देख रहे हैं और जो तुम्हारे जो लाइफ में प्रॉब्लम्स है सिर्फ इसी वजह से है।
तुम साले ठीक हो जाओ।
अपने फोर फादर को प्रेस करो, उनको याद करो, ब्लेस उनकी ब्लेसिंग्स लो, पूजा करो। और उन्होंने वो काम किया और जेन्युइनली उनकी फैमिली बहुत हैप्पीली, मतलब उसके बाद जो मैंने सुनने में आता है उनको वो कभी वो जो प्रॉब्लम होती थी कभी नहीं हुई उनको वो प्रॉब्लम। तो ये एक ऐसा एक्सपीरियंस है जो मतलब वहाँ पे आप हॉरर बोल सकते हो या देवी देवताओं का भी वहाँ पे सुपर नेचुरल है।
सुपर नेचुरल भाई ये इनफैक्ट ना बहुत कमेंट
और इन गॉड की जिनकी मैं बात कर रहा हूँ इनको गॉड ऑफ जस्टिस बोलते हैं हमारे वहाँ पे, और इसीलिए उनको बुलाया जाता है। अगर आप कभी मुक्तेश्वर घूमने जाते हैं तो रास्ते में कैंची धाम आता है जहाँ पे नीम करोली बाबा जी का मंदिर है। उससे पहले भवाली से एक राइट को रास्ता कटता है जहाँ पे एक एयरफोर्स का स्कूल भी है, सैनिक स्कूल बोलते हैं उसको। उसके पास में घंटियों वाला मंदिर है, वहाँ पे हज़ारों घंटियाँ लगी हुई हैं एक मंदिर में। और आप कभी उस मंदिर में विजिट करोगे, आप देखोगे बहुत सारे वहाँ पे लेटर्स लगे हुए हैं, स्टैम्प ड्यूटीज़ लगी हुई हैं। तो वहाँ ऐसा बिलीव है, अगर आपका कोई केस है कोर्ट में, आपकी कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी पूरी नहीं हुई, आपके साथ कुछ गलत हुआ है, आप उसको लिख के वहाँ पे अर्जी लगा के आ जाओ, वो पूरी हो जाएगी। और जब वो पूरी हो जाती है तब आपको उनको गिफ्ट में एक घंटी देनी होती है, तो वहाँ घंटी चढ़ानी होती है। तो वहाँ हज़ारों करोड़ों घंटियाँ लगी हुई हैं। तो आप कभी जाओगे तो आप घोड़ा खाल का मंदिर के नाम से फेमस है भवाली के पास में, और वो हमारे मतलब कुल देवता बोलते हैं। हम लोग हमारे हम लोगों में कुछ भी प्रॉब्लम्स होती है तो सबसे पहले हम उनको प्रेस करते हैं, उनको याद करते हैं, वो किसी की बॉडी में एंटर करते हैं और वो लोगों को बताते हैं उसका सोल्यूशन।
हाँ।
अरे
तो ये बिलीव है वहाँ पे उत्तराखंड में। तो जब आप बात कर रहे थे हॉरर वाली, मेरा ये हॉरर एक्सपीरियंस था। और जिसने मुझे विभूति लगाई थी उनकी बॉडी में वही देवता आते थे। हाँ, जो ओल्ड लेडी थी वो हर गांव में उनके जो है ना मतलब रीजन्स में कुछ ऐसी बॉडीज़ होती हैं जो जिनको वो समझते हैं कि ये प्योर सोल्स हैं, वो उन्हीं की बॉडी में एंटर करते हैं जिनकी प्योर सोल्स होती हैं, जिनके मन में कोई लालच नहीं होता, जिनके मन में कुछ ऐसी थॉट प्रोसेस नहीं होते।
अच्छा,
हम्म।
तू कुछ कह रहा था शुभम?
मैं कह रहा था कि भाई उत्तराखंड के ना बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं कि भाई कभी भूत देखना हो तो यहाँ आओ, तुम्हें पता चलेगा भूत होता क्या है।
हाँ, एक्चुअली में आप उत्तराखंड में ऐसी ऐसी मिस्टीरियस जगहें हैं और ऐसी ऐसी स्टोरीज हैं महाभारत के टाइम से, क्योंकि उत्तराखंड में माना जाता है कि जब महाभारत ख़त्म होने के बाद जो पांडवों ने अपनी यात्रा करी थी स्वर्ग के लिए, उत्तराखंड से स्टार्ट करी थी, तो वहाँ पे उनके काफ़ी सारे वो सबूत बोलते हैं ना उनको, वो सब वहाँ पे प्रूफ्स हैं वहाँ पे कि जहाँ पे उनके मंदिर बने हुए हैं उत्तराखंड में।
हम्म।
भीमताल इसी इसीलिए फेमस है, ठीक है।
हाँ।
आप जो नौकुचिया ताल बोलते हैं, उसके बाद आप सात ताल बोलते हैं, ये सब महाभारत से रिलेटेड चीज़ें हैं। जब आप जितना ऊपर चढ़ते जाओगे उनके प्रूफ मिलते रहेंगे। एक जगह वहाँ पर ऐसी भी है, सोमेश्वर करके एक जगह है, वहाँ पर ऐसा बिलीव है कि एक पहाड़ी की चोटी में इतने बड़ी पत्थर हैं जो एक चेयर की शेप में है। आप कभी जाओगे वहाँ पर ट्रैक करके जाना पड़ता है। शिवजी कोट बोलते हैं उस जगह को, शिवजी का कोट मतलब कोट बोलते हैं, मतलब काठी बोलते हैं बेसिकली, चोटी, लोकल लैंग्वेज में काठी। तो उस चोटी पे दो पत्थर ऐसे लगे हुए हैं आमने सामने, बड़े से ह्यूज पत्थर हैं, वो चेयर की शेप में है। तो ये बिलीव है कि वहां पर अर्जुन और भीम ने बैठ के तिल के लड्डू खाए थे जब वो स्वर्ग की यात्रा पे निकले थे, और भीम के मुंह में पत्थर आ गया था तिल के लड्डू में, तो उसने भीम ने उसको च्यू करके करके ऐसे थूका था, तो वो उस सोमेश्वर की वैली में बीच खेत में वो पत्थर जो है वो गिरा, ठीक है। और वो जो पत्थर है उसका साइज कितना बड़ा है, इस घर से बड़ा होगा, मतलब जिस जिस जगह में बैठे इस जगह से बड़ा है। और वो बोलते हैं कि वो उसके कंकर था, वो कंकर था, तो सोचो उनका साइज और उनका कितना ह्यूज होगा वो।
उनके लिए पत्थर था। हाँ
तो वहाँ पे कई सारी ऐसी मिस्टीरियस जगह है जो अनएक्सप्लोर्ड अनडिस्कवर्ड है, जहाँ पर लोकल लोगों का मानना है, और उस जगह को बहुत बिलीव है, बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीव है। और उस जगह पे आप जब खड़े हो गए, उस जगह पे बैठोगे ना, वो पत्थर दिखता है आपको, उस वो एकदम, क्योंकि चोटी पे है, शिवजी कोट जो बोलते हैं वो एकदम माउंटेन के एकदम टॉप एंड पे है, वहाँ से नीचे वैली दिखती है, और उस पर वो पत्थर इतना सा दिखता है।
लेकिन रियलिटी में जब आप ट्रैक करके वापस उस खेतों के बीच में जाओगे, जब वो पत्थर देखोगे, वो एक्चुअली में बहुत ह्यूज, वो बोलते हैं उन्होंने वहाँ से खा के ऐसे थूका था उसको।
ओ
ये तो नई नई चीज,
तो ये स्टोरी है हमारी। तो आप जब उत्तराखंड में जो आपको कमेंट्स में लिखते हैं ना आप यहाँ आना, एक्चुअली में वहाँ पे उत्तराखंड में आप कुमाऊँ रीजन में जाओ, गढ़वाल रीजन में जाओ, इतनी मिस्टीरियस स्टोरीज़ हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं कि मतलब आप सुन के जो है पहले तो बिलीव नहीं होता, बट जिसके साथ एक्सपीरियंस होता है और जो इस चीज़ को जानने की कोशिश करता है तो उनको वो उस चीज़ पे बिलीव भी आता है। इसलिए बोलते हैं जब चार धाम की यात्राएं होती हैं या होती सब उस तरफ से ही इसलिए होती है क्योंकि आज भी उसको उतना ही पवित्र माना जाता है, देवभूमि जो बोलते हैं ना, तो वहाँ पे जो सोल्स होती हैं वो बहुत ही प्योर होती हैं। तो जहाँ पे पॉजिटिव वाइब्स होती है वहाँ कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत नेगेटिव वाइब्स भी होती है, तो वो बैलेंस जो है ना वो अलग ही।
उतनी ही होती होंगी भाई बैलेंस मेंटेन करने के लिए, है ना।
एग्जैक्टली. तो यही है। और उत्तराखंड का जो जितनी भी नदियाँ हैं अब देखो, चाहे वो कोसी हो चाहे कहीं भी हो, कहीं ना कहीं कोई हरिद्वार से आ रही है, कोई रामनगर के रास्ते आ रही है, वो आती इसी रीजन में है, लेकिन जो जहाँ से वो निकलती है वो बिल्कुल प्योर जगह है।
हम्म।
तो वहाँ पे बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ हैं।
भाई अ, मुझे लगता है उत्तराखंड को लेकर एक डेडिकेटेड पॉडकास्ट बनाना पड़ेगा जिसमें डिटेल में डिस्कस की जाए। फिलहाल दोस्तों अगर आपको अ, इस पॉडकास्ट में मज़ा आया है तो ज़रूर कमेंट करो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और मुझे ये नहीं पता कि फिटनेस वाला पहले जा रहा है पॉडकास्ट या ये वाला पॉडकास्ट पहले जा रहा है, बट
पर दोनों ही बढ़िया हुए हैं, मजा आएगा।
मतलब अगर आप इस पॉडकास्ट को देख रहे हो तो भाई अगर आपने मेक श्योर कर लो कि आप भाई का सेकंड पॉडकास्ट भी देख लेना जो हमने करा है।
हाँ, और भाई को भाई का यूट्यूब चैनल यूट्यूब चैनल है आपका, इंस्टाग्राम तो लगा सकते हैं हम लोगों के लिए अगर आपको रीच आउट करना हो किसी को पर्सनल ट्रेनिंग के लिए।
नहीं नहीं, मेरा कोई चैनल, मैं, मैं ऑफलाइन चैनल। हाँ बिल्कुल, हाँ
हाँ, कोई ऐसी डाउट क्लियर कर देना,
हाँ, मतलब कोई क्वेश्चंस हो, कोई क्वेरी।
भाई किसी के पास और बढ़िया horror stories है ना, बोलना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, तो भाई हमें हिट करो इंस्टाग्राम पे, हमारा इंस्टाग्राम भी ये
पर जेन्युइन होनी चाहिए।
नू नहीं है नू के जैसे अरे यू है यू है भाई ये होगा मेरे से, मुझे बुला लो, ये सब नहीं।
ये नहीं मेरे साथ एक हो इंफॉर्मेशन। <laughs> चलो दोस्तों मिलते हैं आपसे नए।
इंफॉर्मेटिव।
Bye bye.
Bye.